शिरी शिवाइन नमस्तूब्यम हर हर महादेव कैसे हो दोस्तों? दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और उपाय लिख रहे हैं जिसको करने से अगर आपका कोई काम लंबे समय से अटका हुआ है आपका काम बन ही नहीं रहा है तो यह उपाय आपके लिए है जिस किसी का भी अदालब में फाइल लगी हुई है और वो फाइल आगे नहीं रही है तो यह उपाय आपके लिए क्या है क्योंकि यह जो उपाय है यह अटके हुए कामों को निकालता है परदी मिशा जी बताते हैं कि जो भी इनसान इस उपाय को करता है उसकी सुमस्या का समाधान चल रही हो जाता है इस उपाय को करने के लिए आपको पांच बेल पतर कोई भी एक सफेद रंग का फूल और साथ में आपको इस सफेद लोटा जल ले लेना है जो कि आपको तांबे की लोटे में भढ़ना है ये सब लेकर आपको महादेश के यहां पहुंच जाना है वहाँ पर आपको दक्षिन दिशा में अर्था आति आप जलाधारी के ओपोजित में खड़े हो जाओगे आपका मुख जलाधारी की तरफ होना चाहिए ठीकिसी प्रकास से जैसे कि हम इस एनिमेशन वीडियो के माध्यां से आपको समझा रहे हैं इसके बाद आपके हाथ में जो पांच बेल पत्तर हैं आपने महादेव पर इकठे समर्पित कर देनी है आपकी डंडी का भाग होगा जलाधारी की तरफ और पत्ती का भाग होगा आपकी तरफ इसके बाद आपने हाथ में जो आपने एक सफेद फूल लिया है वो इन पत्तियों के उपर ही चड़ा देना है और साथ में कुंद केश्वर महादेव का नाम लेना है जी हाँ आपने कुंद केश्वर महादेव का नाम लेना है और इसके बाद आपने इस लोटे को उठा लेना इस लोटे से आपका जल दीरे दीरे इन पत्तियों से होता हुआ ही जाना चाहिए और इनी पत्तियों के उपर ही आपका यह जल समर्पित होना चाहिए जब आप दीरे-दीरे महादेव के उपर यह जल समर्पित करोगे तब आपको महादेव से अपने मन की बात कहनी है और उनको कहना है कि यह काम आपका लंबे समय से अटका हुआ है आप उसकोशिश कर रहे हैं किन्तो यह काम नहीं निकल रहा है आप उनका काम निकलवा दे महादेव से इस कार्ट से गिंती करते वे आपने दीरे-दीरे यह जल समर्पित कर देना है जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे कोमेंट सेक्षिन में हरहर महादेव ज़रूर लिखे ताकि आप में मोटिवेशन मिल सके आपके लिए इस तरह की वीडियो से बनाने के लिए जिनको इस वीडियो की जरूरत हो वहां तक इस वीडियो को ज़रूर शियर कर दे शिरिश्वाय नमस्तु भ्यम हर हर महादेव मिलते आगले वीडियो में